नमस्कार, आज के नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में कॉन्टैक्ट का नंबर, अपने फ़ोन के कॉन्टैक्ट का नंबर अपने सिम वन में या सिम टू में कैसे save kare. क्या होता है, जैसे आपने कोई मोबाइल कीपैड ख़रीदा तो आप जो संपर्क होता है आपका वो होता है फ़ोन में, तो वो संपर्क को उठा के अपने सिम में कैसे करें। और जैसे आपने कभी भी सिम को पोर्ट कराया, आपका सिम टू में है, आपका जो ने पोर्ट कराया वो तो बंद ही हो जाता है, उसका संपर्क अपने सिम वन में कैसे लाएं, जो नई सिम आप ख़रीदते हैं उसमें कैसे लाएं। तो आज का टॉपिक हमारा ये है, क्योंकि बहुत लोगों ने कमेंट किया है कि सर इस पर वीडियो बनाइए कि एक बार में कैसे अपने सारे संपर्क को एक साथ अपने सिम में कैसे करें। तो आज की वीडियो में फुल एक्सप्लेन करेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल पर पहली बार हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलें, इससे ये होता है आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहती है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो आपको पहले थ्री डॉट लाइन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पर शो होगा ऑल कॉन्टैक्ट, मतलब हमारे कॉन्टैक्ट में 119 कॉन्टैक्ट हमारे फ़ोन में है। तो यहाँ पर आपको मैनेज अकाउंट कॉन्टैक्ट में जाना है। मैनेज कॉन्टैक्ट में जाते ही आपको यहाँ पर मिलेगा मूव कॉन्टैक्ट का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर फ्रॉम टू, मतलब इससे उस उसमें भेजना है, तो यहाँ पर लिखा हुआ है। तो यहाँ पर samsung अकाउंट का ऑप्शन है और सिम टू का और गूगल का यहाँ पर दिया गया है। तो आपका फ़ोन में है, जैसे आपका संपर्क फ़ोन में है तो यहाँ पर फ़ोन पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जितना फ़ोन में कांटेक्ट होगा हमारा, आप देख सकते हैं इतना है। तो इसे आपको सिम वन में करना है। तो यहाँ पर आल को, जो यहाँ पर आल का ऑप्शन दिख रहा है इस पर टिक कर देंगे। तो यहाँ पर जितना है संपर्क में टिक लग चुका है, तो यहाँ से डन कर देंगे। जैसे यहाँ से आप डन करेंगे, आपको किस में भेजना है, सिम वन में भेजना है, सिम टू में भेजना है, गूगल में भेजना है, तो आपको सिम वन में भेजना है। तो यहाँ सिम सिम वन पर क्लिक करेंगे, यहाँ से ओके करेंगे। उसके बाद यहाँ पर मूव वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, क्योंकि यहाँ पर पहले से ही लिख उठा है 115 contact will be moved from your phone to your SIM one, मतलब कि फ़ोन से आपका सिम वन में ट्रांसफ़र हो रहा है। तो यहाँ से मूव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मूविंग कॉन्टैक्ट, यहाँ पर मूव हो रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं 115 कॉन्टैक्ट, यहाँ पर आप तीर देख सकते हैं सिम वन में ट्रांसफ़र कर रहा है। तो जैसे ही यहाँ पर ट्रांसफ़र हो हो जाएगा सिम वन में, तो यहाँ पर डन लिख उठेगा। तो अब वीडियो में ऐसे बने रहें लास्ट तक, वीडियो को थोड़ा सा इसकी स्किप ना करें और वीडियो वीडियो को एंड तक देखें, तभी आपको समझ में आएगा। नहीं आप कहोगे तो वीडियो बहुत ख़राब बनी है तो आप कमेंट कर दोगे कि वो ऐसे आप देखते रहें। तो यहाँ पर जैसे ही यहाँ पर हो जाता है तो यहाँ पर डन डन लिखने का शो हो जाएगा। तो जैसे अभी हो रहा है तो इसे ऐसे होने देंगे, थोड़ा सा वेट लेंगे।
क्योंकि 115 कॉन्टैक्ट है, थोड़ा सा तो देर लगेगा ही, क्योंकि सिम फ़ोन से सिम वन में गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं phone to your SIM one, phone से सिम वन में चला गया है। तो यहाँ से ओके कर देंगे। जैसे ही ओके करेंगे तो यहाँ पर मूव वाले ऑप्शन पर आएंगे दोबारा से। उसके बाद आपको चेक कर लेना है हमारा क्या फ़ोन से सिम वन में आ गया है। तो यहाँ पर सिम वन फ़ोन में क्या क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नो कॉन्टैक्ट फाउंड, मतलब यहाँ फ़ोन में कोई भी कॉन्टैक्ट नहीं रह, नहीं है। और यहाँ पर सिम वन पर क्लिक करेंगे तो आपका जितना कॉन्टैक्ट है आ चुका है सिम वन में। ऐसे ही आपको करना है। अगर सिम टू में आपका जैसे सिम आपने पोर्ट कराया है तो उसका नंबर आपको कैसे करना है, तो आपको सिम टू में लगा लेना है। जो आपकी सिम बंद हो गई है तो इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आल क्लिक कर देना है, यहाँ से डन कर देंगे। डन करने के बाद आपको सिम वन पर चले आना है, जो कि आप सिम वन में करना चाहते हैं सारे नंबर को सेव, तो यहाँ पर कर देंगे ओके। तो यहाँ पर जैसे ओके करेंगे यहाँ पर मूव कर देंगे। जैसे मूव करेंगे यहाँ पर सिम टू का यहाँ पर लिखा हुआ है SIM two your SIM one, मतलब सिम टू का सिम वन में ट्रांसफ़र हो रहा है। तो यहाँ से डन कर देंगे। तो यहाँ पर हमारा हो चुका है। तो यहाँ से बैक आ जाएंगे। बैक आ जाने के बाद आपको चेक करना है हमारा किस में है। तो आपको चेक करने के लिए यहाँ से बैक आ जाएंगे। जैसे ही बैक आएंगे कॉन्टैक्ट पर चले आना है। जैसे कॉन्टैक्ट पर आएंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जितना कॉन्टैक्ट है यहाँ पर आपका सिम वन में सेव हो चुका है। अगर इसे आपको देखना है सिम वन में हमारा है या नहीं पहले से, तो आपको यहाँ पर देख लेना है। इसे अफसर भाई पर क्लिक किए, यहाँ से स्क्रॉल किए, एडिट पर क्लिक किए। एडिट पर जैसे क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपका संपर्क फ़ोन में है ये आपका सिम में सेव हो चुका है। इस प्रकार से आपको सेव करना है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। हमारे चैनल पर पहली बार हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल नोटिफिकेशन ऑल पर क्लिक करना ना भूलें। इससे होता है आपको इस तरह की लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए सबसे पहले मिलती है। तो जय हिंद, वंदे मातरम।